Coming like a Hellcat.
Episode की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि मिस्टर ओरहान अपनी फैमिली के साथ डिनर करते हैं, जहां मिसेस इफाकत की कॉल आने पर वो वहां से चले जाते हैं। और वहीं दिखाया जाता है कि फेरिट से मिलने पीलिन भी आंतेप आ जाती है और फेरिट पहले तो उसे देखकर घबरा जाता है, लेकिन फिर दिखाया जाता है कि उसके वहां आने से वो बहुत खुश हो जाता है। फिर अगले दिन दिखाया जाता है कि फेरिट सहरान के घर उसे पिकअप करने के लिए आता है अपनी फैमिली के साथ लंच के लिए। और उसके बाद हमें होटल का व्यू दिखाया जाता है, जहां लंच पर मिस्टर एंड मिसेस ओरहान सहरान से उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं। तो सहरान उन्हें बताती है कि मैं आगे पढ़ाई करना चाहती थी, लेकिन अचानक से सब बदल गया। ये सुनकर फेरिट के मॉम और डैड दोनों सहरान को सपोर्ट करते हैं और उससे कहते हैं कि अगर तुम आगे पढ़ाई करना चाहती हो तो हम तुम्हारे साथ हैं। और फेरिट की मॉम सहरान को समझाती हैं कि मैं जानती हूँ तुम्हारे लिए ये सब आसान नहीं है, लेकिन यकीन मानो स्टार्टिंग में मुझे भी बहुत दिक्कत हुई थी, लेकिन फिर सब ठीक हो गया था। और ये बोलकर उसे फेरिट के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए भेज देती हैं। जहां सहरान फेरिट से कहती है कि तुम अपने घर में शादी के लिए मना कर दो कि तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी, मगर फेरिट उससे कहता है कि हमें इस रिलेशनशिप को एक चांस देना चाहिए और वैसे भी मुझे तुमसे शादी करनी है। और सहरान से भी पूछता है कि तुम्हें क्यों नहीं करनी, क्योंकि मुझे इस शादी से कोई फ़ायदा हो या ना हो तुम्हें ज़रूर होगा, आफ्टर ऑल तुम कोहरान फैमिली की बहू बन जाओगी। तो ये सुनकर सहरान भी उससे कहती है कि हो सकता है कि मेरी लाइफ में कोई और हो या मेरे कुछ और प्लान्स हो लाइफ को लेकर। ये सुनकर फेरिट उससे कहता है कि तुम्हें पता भी है कितने लोग तुम्हारी जगह लेने के लिए तैयार हैं, और अगर तुम्हें शादी नहीं करनी तो तुम खुद अपने डैड से मना क्यों नहीं कर देती। तो सहरान भी उससे कहती है तो तुमने क्यों मेरी बहन से बस एक कॉफ़ी गिरने की वजह से रिश्ता तोड़ दिया, और ये बोलकर रोने लगती है कि तभी आबिदीन वहाँ आ जाता है और बताता है कि शादी की डेट फिक्स हो गई है और कल शादी है, जिसे सुनकर दोनों हैरान हो जाते हैं। फिर अगले दिन दिखाया जाता है कि सहरान के घर में शादी की तैयारियां चल रही होती हैं, जिसे देखकर आंटी अपना पास याद करने लगती हैं, जहां वो और मिस्टर हालिस कोहरान एक दूसरे से प्यार करते थे। और बाद में दिखाया जाता है कि आंटी सहरान को समझाती हैं कि वहाँ जाकर अपने आप को कमज़ोर नहीं दिखाना, जिससे कोई भी तुम्हें आसानी से ह्यूमिलिएट कर सके, और तुम्हें जितना रोना है यही रो लो। और ये बोलकर वो उसे कुछ पैसे देती हैं और कहती हैं कि वहाँ किसी से भी पैसे मांगने की ज़रूरत नहीं है जब तक तुम्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े। और फिर दिखाया जाता है कि आंटी लास्ट में सहरान को मिस्टर हालिस का दिया हुआ नेकलेस देती हैं और कहती हैं कि इसे मत पहनना, बस अपने पास रखना, और जब कभी तुम उदास या अकेला फील करो तो इसे मिस्टर हलिस कोहरान के सामने पहन लेना। ये सुनकर सहरान उनसे पूछती है लेकिन क्यों, मैं समझी नहीं।
तो आंटी उससे कहती है कि तुम्हें समझने की ज़रूरत नहीं है, बस जैसा मैंने तुमसे कहा है बिल्कुल वैसा ही करना। और फिर नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि फेरिट शादी के लिए अपनी फैमिली के साथ सहरान के घर आता है और एक सिंपल सी शादी कर कर सहरान को अपने साथ ले जाता है। और दिखाया जाता है कि होटल आकर सहरान पैनिक हो जाती है, लेकिन फेरिट की मॉम के आवाज़ देने पर वो खुद को कंट्रोल कर कर वॉशरूम से बाहर आ जाती है, जहां फेरिट पहले से ही खड़ा हुआ उसका इंतज़ार कर रहा होता है और उसे अपने साथ रूम में लेकर जाता है। और रूम में एंटर करते ही सहरान शॉक हो जाती है जब वो पेलिन को पहले से ही वहाँ खड़ा हुआ देखती है। और फिर पेलिन को वहाँ देखकर सहरान फेरिट से पूछती है कि ये सब क्या है, जिसे सुनकर फेरिट उससे कहता है कि देखो मैं स्टार्टिंग से ही सब क्लियर करना चाहता हूँ और तुम भी ये बात बहुत अच्छे से जानती हो कि हम दोनों इस शादी से खुश नहीं हैं और ना ही हमसे हमारी मर्जी पूछी गई थी इसके लिए। और पेलिन को सहरान से इंट्रोड्यूस कराते हुए बताता है कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है और बस तुम मेरे और पेलिन के रिलेशनशिप को कवर अप करने का ही काम करोगी और कुछ नहीं, जिसे सुनकर सहरान बहुत गुस्सा हो जाती है और फेरिट को थप्पड़ मारकर वहाँ से चली जाती है और वॉशरूम में जाकर खुद को लॉक कर कर रोने लगती है। लेकिन फिर बाद में दिखाया जाता है कि जब सहरान सोकर उठती है तो वो वॉशरूम से बाहर आकर पेलिन को बेड पर सोता हुआ देखती है और तभी उसकी नज़र फ्लोर पर सोते हुए फेरिट पर जाती है, जिसे देखकर वो उठाने जाती है, लेकिन उसको अनकॉन्शियस हालत में देखकर सहरान को याद आता है कि फेरिट डायबिटिक है और इसी वजह से वो इंसुलिन भी लेता है और ये याद आते ही वो आबिदीन को कॉल कर कर सब बता देती है, जिसे सुनकर आबिदीन सहरान से कहता है कि शायद फेरिट की शुगर लो हो गई होगी, जिस वजह से सहरान उसे थोड़ी सी शुगर क्यूब खिलाती है। वहीं दूसरी तरफ आबिदीन भी एम्बुलेंस को कॉल कर कर और उसके बाद फेरिट के मॉम और डैड को उसकी कंडीशन के बारे में बता देता है और फिर जल्दी से फेरिट के रूम में आ जाता है, जहां वो पेलिन को सोता हुआ देखता है और उसे याद आता है कि मिस्टर ओरहान भी यहीं आने वाले हैं और इसी वजह से वो उनके आने से पहले पेलिन को वॉशरूम में छुपा देता है और उसके बाद सब लोग फेरिट को हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। और दिखाया जाता है कि उन सब के वहाँ से जाने के बाद सहरान सारी बातें याद कर कर बहुत रोने लगती है। वहीं दूसरी तरफ हॉस्पिटल में भी डॉक्टर मिस्टर ओरहान को बताते हैं कि फेरिट की शुगर लो हो गई थी, वो तो इनको सही वक्त पर कुछ मीठा खिला दिया जिस वजह से इनकी जान बच गई और अब ये बहुत जल्दी ठीक होकर होश में आ जाएंगे। फिर बाद में दिखाया जाता है कि फेरिट को होश आने के बाद वो आबिदीन को थैंक्स बोलता है दोबारा से उसकी जान बचाने के लिए। तो आबिदीन उससे कहता है कि इस बार मैंने नहीं बल्कि तुम्हारी वाइफ सहरान ने तुम्हारी जान बचाई है। ये सुनकर फेरिट इधर उधर देखकर आबिदीन से पूछता है लेकिन सहरान कहाँ है? तो मिस्टर ओरहान कहते हैं कि वो होटल में ही है, असल में तुम्हारी हालत देखकर वो बहुत पैनिक हो गई थी जिस वजह से हम उसे हॉस्पिटल लेकर नहीं आए।
और फिर ये बताकर मिस्टर ओरहान आबिदीन को होटल भेज देते हैं सैरान को लेने के लिए, जहां दिखाया जाता है कि होटल पहुंचकर आबिदीन पेलिन को उसके रूम में छोड़ता है और सहरान को दोबारा से अपने साथ हॉस्पिटल लेकर आता है, जहां फेरिट की मॉम उसको थैंक्स बोलती है और वहीं फेरिट भी उससे कहता है थैंक यू सो मच मेरी जान बचाने के लिए और सबसे पेलिन के बारे में सच छुपाने के लिए। तो ये सुनकर सहरान भी उससे कहती है कि मैं किसी को सच क्यों बताऊंगी, क्योंकि ये तो झूठी शादी है ना, और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम क्या करते हो और क्या नहीं। फिर अगले दिन दिखाया जाता है कि फेरिट के हॉस्पिटलाइज होने की न्यूज़ मिस्टर काजिम तक पहुंच जाती है, जिस वजह से वो उससे मिलने होटल जाते हैं, जहां बाकी सभी का बिहेवियर देखकर वो बहुत गुस्सा हो जाते हैं और घर आकर ये बात आंटी से कहते हैं कि वो लोग तो शादी के बाद बिल्कुल ही बदल गए और ऐसे बिहेव कर रहे हैं जैसे हमारा उनसे कोई मतलब नहीं है। और नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि सहरान कोरान फैमिली के साथ इस्तानबुल आ जाती है, जहां बाकी सभी फैमिली मेम्बर्स उसका बहुत अच्छे से वेलकम करते हैं। और मिस्टर लतीफ़ भी फेरिट को बताते हैं कि मिस्टर हालिस के कहने पर मैंने तुम्हारे रूम में कुछ चेंजेस किए हैं, जिसे मैं उम्मीद करता हूं कि तुम्हें बहुत पसंद आएंगे। लेकिन दिखाया जाता है कि रूम में जाने के बाद फेरिट को वो चेंजेस कुछ खास पसंद नहीं आते, मगर वहीं दूसरी तरफ सहरान वो रूम देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। लेकिन तभी उसकी नज़र वहाँ रूम में पड़े बेड पर जाती है, जिसे देखकर सहरान फेरिट से कहती है कि हमारी शादी फेक है और मैं इसी वजह से तुम्हारे साथ बेड शेयर नहीं करूँगी। और ये बोलकर वो सोफे पर जाकर सो जाती है।